यह तो पिर चाल वांदास करोना वाइरस को ले डेकर लगतार देश में गंभीर चिंता दिखाई दे रही है और प्रधान मंदरी देशें से तो अपील की है कि मिलकर लड़ें वीडियो चैटिंग करें, बातचीत करें, एक बड़ा प्रस्ताव दिया है, करोना वाइरस को लेकर जिस तरीके से जागरुकता भिहान बड़ा है, सरकार को क्या सला देंगे? यह लगता है कि मानने नरेदर मोदी जी की सरकार जब इसे तरीक आदत पैदा होती है, एशय में हो श्याय में हो इसका मुकाबला करने के लिए उनके साथ खडे रहने की हमारी आदत है, और नरेदर मोदी जी ऐसे वक्त पर मतलब हर देश के साथ कहडे रहते हैं, उन्होंने म अगर यहां तक पहुंचता है तो उसको जाने का जो जानी की जो भावना है यह मैंने रखी थी तो बहुत सारी लोगों ने इसको लाइख भी किया कुछ लोगों को लगाए वाहिसा कोरुना जाएगा क्या कोरुना जाओ बोलने से प्रतिकास्मक अमारी कोशना थी और शायना के मुंबई में रखे है उनके साथ मैंने के टुआप इंडिया जो मुंबई में है वहां मतलब हमने एक एजिलेशन की किया था और उसमें गो कोरुना गो कोरुना इससे तर बगोशना में की थी मुझे लगता है कि गो कोरुना का मैंने दे दिया था नारा इसलिए जा गया था भारत तारा पूरे दुनिया में चमक रहा है कोरुनों दें सा तारा लेकिन हम एक दिन बजा देंगे कोरुना के बारा तो इसी तरह मतलब कोरुना को हटाने के लिए हम सब लोगों को आगे बढ़ना है, हाथ में हाथ नहीं मिलाना है, देश के एकता के लिए हाथ मिलाना है, लेकिन कोरोना के इस उसर पर किसे ने हाथ में हाथ नहीं मिलाना है, और हम सब लोगों ने इसका सामना मिलकर करना चाहिए. आपने तो पूरी कविता बना दी जागरुकता अभियान के लिए आपका नारा तो काफी फेमस हुआ है चर्चा हो रही है लेकिन अभी चर्चा अगर अच्छे के लिए कोरोना जाने के लिए अगर उसकी चर्चा अच्छी होती तो अच्छी बात है मुझे तो मतलब कविता क करने के लिए कोरोना वाइरस से एक तरफ जहां लगतार चुनोती बड़ी हुई है तो दूसरी दरफ अपने ये अंदाज में खास अंदाज में केंड़िया मंतरी रामदास हठावले गो कोरोना का नारा दे रही हैं और कह रही हैं कि इस प्रतिकात्मक नारे के साथ उन्होंन प्रदीप कुमार टोटल न्यूज दिली